सब्सक्राइब कीजिए हाइटेक हिंदी टेकनोलोजी चेनल को और बेल आइकन को दबाईए ताकि आप भी कुछ नया नया सीख सके नमस्कार दोस्तों केमचो में भरको पटेल हैटेक मैं आप सबी कब हो दोच स्वागित करता हूँ दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि लार्ज साइज वीडियो को केसे कंप्रेस करके आप स्मॉल साइज वीडियो में कनवर्ट कर सकते हैं अब दोस्तों यहाँ पर size जो है matter करता है कि YouTubers के लिए क्योंकि YouTubers जब video produce कर लेता है और जो upload करने की बारी आती है तब size जो होता है large size होता है तो ज्यादा time जाता है plus internet connectivity के ज्यादा data भी use होता है यहाँ पर कुछ नई YouTubers से होते हैं या फिर कुछ limited YouTubers से होते हैं जिनके पास limited connection होता है limited data होता है जैसे जीओ का card यूज़ करते है upload करने के लिए तो 1GB या 2GB पर दे उनको मिलता है और video का size ही होता है 500MB, 1GB या 2GB तो दोस्तों upload करते वक्त परेशानी हो जाती है तो यहाँ पर मैं simple आपको एक trick बताने वाला हूँ एक software बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप जो है अपने video की quality same to same रहेगी लेकिन size जो है compress हो जाएगी और आपको जो है एक small size video output मिलेगा तो दोस्तों सबसे पहले आप अपने browser में यह website open कर लो यह link जो है में description में दे रहा हूँ handbrake.fr यह website open करने पर कुछी सरी किसे page मिल जाएगा आपको यहाँ पर आप जो window user है तो download के उपर click करके download कर सकते हो यदि आपका operating system कोई अलग है तो यहाँ पर download लिखा हुआ है उसके उपर आपको click करना होगा जैसे आप उसके उपर click करते हो तो बहुत सारे options आपको मिल जाएंगे जैसे आप Apple user हो make operating system use कर रहे हो तो यहाँ पर download कर करके आप जो है make OS supported software download कर सकते हो window user हो जैसे windows 7 to 10 आप use कर रहे हो 7,8,10 तो यहाँ से आप click करके download कर सकते हो Ubuntu के लिए यहाँ से download कर सकते हो तो यहाँ पर software download करने के बाद आपको install करना है जैसे software install हो जाता है software जैसे open होता है तो यहाँ पर cancel कर लेजे और यह हमरा software है तो हमारा जो video file होता है उसको drag and drop करना है simply तो मैं यहाँ पर drag and drop कर देता हूँ यहाँ पर कहीं पर भी छोड़ दीजिए और video जो है इसके अंदर जो है drop हो जाएगा अब video आ चुका है दोस्तों तो यहाँ पर site पर बहुत सारे options हो गए अब दोस्तों नीची आ जाए यहाँ पर normal लिखा होगा normal के उपर आपको click कर देना है ठीके normal के उपर click कर दिया अब दोस्तों यहाँ पर आपको picture settings में कुछ नहीं करना है ठीके ऐसे ही रहने दे और उपर यहाँ पर MP4 select कर ले ठीके MP4 और web optimize जो है उसके उपर click कर ले ठीके तो यह हो गया हमारा अगले page का setting और अब फिल्टर के उपर चले आए यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है वीडियो में चले आए वीडियो में दोस्तों आपको यह सब settings ऐसे ही रहने देना है frame rate में same as source कर दीजिए ठीके और यहाँ पर constant frame rate कर दीजिए और उसके बाद यह यहाँ पर जो है use advice table instead लिखा होगा उसके ओपर क्लिक कर दो सबसे पहले अंटिक करके यहाँ पर settings में आपको बता देता हूं इमें जो होता है वहाँ पर auto कर दो और यहाँ पर भी आप जो होटो कर दो ठीक है audio audio में हमका हमारा जो audio quality होता है उसको High rate पे रखना है तो 320 रख दो Medium rate पे रखना है तो 160 रख दो और Low रखना है तो 128 कर दो उसके बाद दोस्तों सब्टैटल में भी कुछ नहीं करना है, चेप्टर्स में भी कुछ नहीं करना है, अब दोस्तों आज़ें एडवांस में, एडवांस में दोस्तों आपको जो है रेफ्रेंस फ्रेम्स में क्लिक करना है, 4 के उपर, 4 कर देना है, और मेक्सिमम भी फ्रेम् यह settings होता है अब दोस्तो simply start encoder के उपर click कर दीजिए यहाँ पर आपका फाइल का destination select कर लीजिए अब दोस्तों यहाँ पर browse करके आपका जो वीडियो का output होगा वो आ जाएगा उसको मैं यहाँ से cut करके desktop के उपर ले लेता हूँ ताकि आप लोगों को size दिखा सको तो दोस्तों यह हमारा main video था जो कि हमने convert कर दिया और यह हमारा convert होकर आ चुका है दोस्तों तो इस main की size है हम देख लेते हैं इसको close कर देता हूँ main की जो size है 288 MB और यह convert होकर आया है उसकी size देख लो 29 MB कहापर 288 और कहापर 29 दोस्तों वीडियो quality भी आप चेक कर लो कर देख बना है। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपके लिए कापी हल्पुल रहेगा वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजे दोस्तों और हो सके तो मेरी चैनल को सब्क्राइक कर दीजिए क्योंकि यहां पर मैं इसी तरीके से नए नए वीडियो लाता रहता हूँ और तब तक के यह, I'll do